Hello and welcome friends, यहाँ पर देख सकते हैं C++ का एक program लिखा हुआ है और इसमें मैंने name spaces का concept यूज किया है और यहाँ पर आपको दिखेंगे array में store वो number जिनका हमें LCM calculate करना है यानि 30, 24, 12, 6 और 4 इन सब का LCM हमें calculate करना है तो यह calculate करने के लिए यह program लिखा गया है अब अगर इसको मैं यहाँ से सबसे पहले तो यह output जो आया हुए इसको close कर देता हूँ और फिर यहाँ से इसको compile करवाता हूँ तो यह अगर program में कोई error नहीं होगा तो यह successfully compiled हो गया देखिए और फिर यहाँ पर जाकर के इसको run करवा देता हूँ यह run करवाते ही इसका LCM बता रहा है कि यह जो यहाँ पर numbers लिखे गए हैं यह numbers जो लिखे गए हैं इनका LCM 120 होगा ठीक है